Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Syngene International limited की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। और कंपनी की ओर से 1.25 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है और इसका रिकॉर्ड डेट रखा गया 28 जून 2024 का, जो कि रिकॉर्ड डेट रखा गया डिविडेंड को लेकर। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के रिजल्ट्स पर। गाइस, पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। मिलियंस में नंबर है। इनकम है 933 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 882.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1017 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 724 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 740.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 786 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में देखिए इनकम एक्सपेंसेस बहुत कम, इसका प्रॉफिट प्रॉफिट में थोड़ा रिकवर किया, लेकिन ईयर ऑन ईयर के भी एक्सपेंसेस में डिक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। देखिए यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इनकम में इंक्रीज है, लेकिन एक्सपेंसेस कम हुए, इसका प्रॉफिट इंप्रूव किया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 209 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 138 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 230.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है, लेकिन टैक्सेस भी कम पे करना पड़ा 20.4 करोड़ का, इसके कारण प्रॉफिट इंप्रूव किया 188.6 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, पिछले क्वार्टर में 111.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 178.7 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में वापस से इंक्रीज किया है। ईपीएस की बात करेंगे तो 4.69 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया, क्योंकि कंपनी का इनकम में थोड़ा सा ईयर ऑन ईयर में डाउन था, लेकिन टैक्सेस कम पे करने के कारण प्रॉफिट में इंप्रूव किया है। अगर हम फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम है 3579 करोड़ का, 23 में 3263.8 करोड़ का। इनकम इस बार बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। एक्सपेंसेस कंपनी का हुआ है इस बार का 2947 करोड़ का, 23 में 2670 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंस भी इंक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 620.8 करोड़ का, 23 में 593.6 करोड़ का, जो कि नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंक्रीज है। और नेट प्रॉफिट 510 करोड़ का, 23 में 644.4 करोड़ का, जो कि इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। यहाँ पे guys operating profit net profit भी इंक्रीज किया है और ईपीएस 12.69 रुपीज़ का 23 से ग्रोथ देखने को मिला है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, अच्छी रिजल्ट पेश किया है। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के स्टैंडअलोन रिजल्ट्स का, इनकम है 880 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 820.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1017 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। एक्सपेंसेस हुआ है 669.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 692.3 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 776.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था।
क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंस कम है, ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस भी कम है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 210.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 124.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 240.7 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 189.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 99.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 189 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में 80 लैक्स का इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। ईपीएस 4.72 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस देखिए कंपनी का सिर्फ ईयर ऑन ईयर के इनकम में डाउन है, बट टैक्सेस कम पे करने के कारण कंपनी का प्रॉफिट बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिला है। तो ओवरऑल गाइस कंपनी का रिजल्ट जहाँ पे अच्छी रिजल्ट पेश किया, स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देखने को मिला है। सिक्स हंड्रेड नाइन्टी फोर रुपीज़ पे कंपनी के शेयर क्लोज हुए हैं आज के दिन और वन परसेंट की फॉल देखने को मिला और कंपनी का रिजल्ट मार्केट आवर के बाद आया। तो गाइस जिस तक रिजल्ट आई इसके बाद कंपनी में एक थोड़ा सा बाउंस बैक करने के चांसेस है, तो इसलिए अगर आप इसमें लॉस में है गाइस तो आप एवरेज कर सकते हैं। अगर आप एंट्री लेना चाहते हो तो आप एंट्री भी ले सकते हैं, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रहा था, लेकिन रिजल्ट अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिला, अच्छी रिजल्ट देखने को मिला, तो यहाँ से बाउंस बैक होने के चांसेस ज़्यादा है। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.